नमस्कार, The Padhai में आपका सभी का स्वागत है। और आज की इस वीडियो हम कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के द्वारा जो दो हज़ार आठ सौ उनसाठ पदों पर विज्ञप्ति आई है उसके बारे में डिटेल से जानकारी देखेंगे। ये आपके ट्वेल्थ पास और ग्रेजुएशन दोनों के लिए अलग अलग पदों पर भर्ती है। सब कुछ जानकारी आपको इस वीडियो के अंत तक मिलेगी। अच्छी खासी सैलरी भी है, Exam Pattern क्या रहता है, सब कुछ आपको बताया जाएगा, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो अलग अलग पदों पर आपकी भर्ती आई है। सबसे पहले सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए आपके छब्बीस सौ चौहत्तर पदों पर भर्ती है। स्टेनो के लिए आपके एक सौ पचहत्तर पद है। टोटल आपके अट्ठाईस सौ उनसाठ पदों पर ये भर्ती है। जो एग्ज़ाम फॉर्म है वो आपके 27 मार्च से शुरू हो चुके हैं और 26 अप्रैल 2023 तक आपके भरे जाएंगे। एग्ज़ाम फ़ी की बात करें तो ओबीसी और जनरल के लिए सात सौ रुपये है। अन्य सभी कैटेगरी के लिए किसी भी प्रकार का आपका शुल्क नहीं लिया जाएगा। एग्ज़ाम फॉर्म भरने के लिए आपको जो साइट है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या आप टेलीग्राम ज्वाइन कर ले, वहाँ पे आपको मिल जाएगी। वहाँ से आप सीधा जाके अपना फॉर्म भर सकते हो। उससे पहले इस वीडियो को अंत तक देख लीजिए, तभी आपको सब कुछ जानकारी पता चल जाएगी। Salary है तो अच्छी खासी सैलरी मिलेगी आपको। सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए आपके उनतीस हज़ार दो सौ से लेके बारह हज़ार रुपये तक आपको मिलेगी। स्टेनो के लिए आपके पच्चीस हज़ार रुपये से इक्यासी हज़ार रुपये तक आपको सैलरी दी जाएगी। अब आगे बात करें कि एज लिमिट की, तो एज आपकी जो गणना की जाएगी एक जनवरी दो हज़ार तेईस से। अगर एक जनवरी दो हज़ार तेईस को अगर आप अठारह साल के हो गए हो तो आप फॉर्म भर सकते हो, और एक जनवरी दो हज़ार तेईस तक आप सत्ताईस साल या इससे अंदर हैं तो आप इसमें फॉर्म भर सकते हो। अगर सत्ताईस साल से अधिक हो चुके हो तो आप इसमें फॉर्म नहीं भर पाएंगे। जो अन्य कैटेगरियों के लिए आपके रिजर्व कैटेगरियों की जो छूट दे रखी है वो यथावत रहेगी, जैसे कि ओबीसी को है, एसटी एससी को अलग अलग दो या तीन साल पाँच साल जो छूट दे रखी है वो यथावत रहेगी। लेकिन जनरल कैटेगरी के लिए अठारह से सत्ताईस साल की एज आपके इसके बीच में होंगे तो भी इसमें आप फॉर्म भर सकते हो। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट है तो आपके ग्रेजुएशन की डिग्री जो है वो आपके होना अनिवार्य है। इसी के साथ में स्किल टेस्ट होगा वो आपके, उसमें आपको पैंतीस शब्द पर मिनट इंग्लिश टाइपिंग आना अनिवार्य है, और ये अगर आप हिंदी से कर रहे हैं तो तीस शब्द पर मिनट आपको टाइपिंग होना अनिवार्य है। अब स्टेनो की बात करें तो इसमें आप ट्वेल्थ पास हो तो भी फॉर्म भर सकते हो, और उसके साथ में आपके स्किल टेस्ट में डिक्टेशन में दस मिनट का होगा, जिसमें आपके अस्सी वर्ड पर मिनट आपको टाइपिंग करना होगा कंप्यूटर में। ये आपका एक सूरत लेके जैसा होता है जो बोल के आपको बताएंगे, और स्टेनो की भाषा के अकॉर्डिंग आपको वो लिखना होगा। जो आपने लिखा है उसी को वापस ट्रांसलेट करने के लिए इंग्लिश के लिए आपको पचास मिनट दिए जाएंगे और हिंदी में टाइपिंग करने के लिए आपको पैंसठ मिनट आपको समय दिया जाएगा। इस प्रकार से आपका स्किल टेस्ट रहेगा। इसमें सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो आपके सेकंड फेज़ और फर्स्ट फेज अलग अलग दो फेज़ होंगे। फर्स्ट फेज़ में आपके सीबीटी एग्जाम होगा, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। उसमें आपके ऑब्जेक्टिव टाइप की क्वेश्चन आएंगे, उसको आपको क्वालिफाइंग करना होगा। क्वालिफाई करने के बाद में एक आपके क्वालिफाइंग नंबर रखे जाएंगे, जो कि आपके टोटल पदों के दस गुना अभ्यर्थियों को बुलाने के लिए होंगे, यानी कि जो जितने पद है उसके दस गुना अभ्यर्थियों को स्किल टेस्ट सेकंड फेज के लिए आपको बुलाया जाएगा।
और जो स्किल टेस्ट बुलाने के बाद में आपके फाइनल कट ऑफ निकलेगी और आपका सिलेक्शन किया जाएगा। इसमें ध्यान रखने वाली बात यह है कि फेज़ फास्ट के जो नंबर होंगे वही आपके मेरिट में जुड़ेंगे। स्किल टेस्ट के जो नंबर होंगे वो आपके किसी भी फाइनल मेरिट में नहीं जुड़ेंगे। केवल आपको क्वालिफाई करना अनिवार्य है, तभी आपके इसके फाइनल कट ऑफ में आप शामिल हो पाएंगे। यानी कि जो आप सी बी टी एग्जाम में जो मेन एग्जाम इसमें जितना ज़्यादा नंबर लाएंगे वो आपके क्वालिफाई होने के लिए, फाइनल मेरिट में आने के लिए और ज़्यादा आपको नज़दीक लेकर जाएगा। फेज़ फास्ट के एग्जामिनेशन की सिलेबस की बात करें तो इसमें आपके जनरल एप्टीट्यूड के आपके पचास क्वेश्चन आएंगे और जनरल अवेयरनेस के आपके पचास क्वेश्चन आएंगे, इंग्लिश लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंसिव के सौ क्वेश्चन आएंगे। एक क्वेश्चन आपके चार नंबर का होगा, टोटल दो सौ क्वेश्चन होंगे और आठ सौ नंबर का आपका ये पेपर होगा। दो घंटे दस मिनट का आपको समय दिया जाएगा। नेगेटिव मार्किंग भी रखी गई है, यानी कि आपके वन वन फोर्थ आपकी नेगेटिव मार्किंग रखी गई है। चार क्वेश्चन गलत करने पर एक सही क्वेश्चन आपके जो नंबर है वो आपके कट जाएंगे। इस प्रकार से वन फोर्थ आपके नेगेटिव मार्किंग है। फेज सेकंड की बात करें तो इसकी स्किल टेस्ट है, ये आपको केवल क्वालिफाई करना है, जो मैंने आपको पहले बताया था कि टाइपिंग वाला है उसमें क्वालिफाइंग करना है। इसमें आपकी जो फाइनल मेरिट होगी उसमें इसके किसी भी प्रकार के नंबर आपके नहीं जुड़ेंगे। ये तो इस video में जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, तभी आपको ऐसी जानकारी मिलती रहे। और किसी भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। धन्यवाद।